Hello and welcome to ScoreShala, myself Nalad Sharma. आज आपके लिए लेके आए हैं हम पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन के कुछ इंपॉर्टेंट अलग अलग टाइप्स को जो elimination method से हम सॉल्व करवाएंगे। सबसे आसान तरीके से सॉल्व करने का ट्राई करेंगे, फटाफट सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। अलग अलग चार क्वेश्चन पांच क्वेश्चन उठाए हैं हमने जो कि अलग अलग टाइप से उठाए गए हैं। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन में बताया गया है हमें x plus y is equal to five and two x minus three y is equal to four. इस क्वेश्चन को करने के हमारे पास में दो तरीके होते हैं, या तो आप x को एलिमिनेट करने का ट्राई करो, या तो आप x को एलिमिनेट करने का ट्राई करो, या फिर आप y को एलिमिनेट करने का ट्राई करो। तो फर्स्ट मेथड देख लेते हैं x को एलिमिनेट करने वाला तरीके से। तो इसको बोल दीजिए आप इक्वेशन नंबर वन, इसको बोल दीजिए आप इक्वेशन नंबर टू। देखना यह है कि अपन को x पहले बराबर करना पड़ेगा। तो इक्वेशन नंबर टू के अंदर टू एक्स लिखा गया, तो यहाँ पे सबसे पहले टू यहाँ पे लेके आना पड़ेगा हमें। तो बोल देते हैं मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन विथ टू, तो टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं इक्वेशन नंबर वन को, तो ये हो जाता है टू एक्स प्लस का two y is equal to ten. And फिर सब्ट्रैक्ट करा दीजिए इस इक्वेशन को इक्वेशन नंबर टू से, तो लिख दीजिए subtracting equation three with two with two. तो सेकंड वाले इक्वेशन को नीचे उतार दीजिए, two x minus three y is equal to four. नीचे वाले इक्वेशन के साइन चेंज होते हैं, नेगेटिव, ये नेगेटिव है तो पॉजिटिव, और ये नेगेटिव। टू एक्स से टू एक्स कैंसिल हो गया, three two y plus three y will be five y and ten minus four will be six. तो y की वैल्यू आ रही है सिक्स अपॉन फाइव। क्या आ रही है? Six upon five. Six upon five को आप इक्वेशन टू में या इक्वेशन वन में किसी में भी पुट कर दीजिए। तो लिख दीजिए यहाँ पे putting the value of x value of y in equation two. Second में डालते हैं इसको हम, तो क्या हो जाएगा हमारा two x minus three into six upon five is equal to four. Solve कर लेते हैं इसको, ये हो जाता है हमारा टेन एक्स माइनस का eighteen upon five is equal to four. LCM ले लिया अपन ने हाथों हाथ यहाँ पे, फिर मल्टीप्लाई करा देते हैं तो ten x is equal to twenty, five two ज़ा ट्वेंटी, माइनस का एटीन वहाँ पे जाके प्लस का एटीन हो जाता है, तो ten x is equal to हो जाता है थर्टी एट के बराबर। एक्स की वैल्यू आती है थर्टी एट अपॉन टेन, जो कि सॉल्व कर लेते हैं हम, तो हो जाती है नाइनटीन अपॉन फाइव के बराबर। तो ये हो गया फर्स्ट मेथड हमारा, जिससे हमने इसको सॉल्व कराया। इसमें हमने x को एलिमिनेट करा के y की वैल्यू सेकंड इक्वेशन में पुट करके निकाली है। करते हैं बात सेकंड वाले मेथड की, जिसमें हम y को एलिमिनेट करा देते हैं और x की वैल्यू पहले निकाल देते हैं। तो इस बार हम y को एलिमिनेट कराने के हिसाब से सोचते हैं। तो यहाँ पे देखने वाली बात है, जब y को एलिमिनेट कराना है आपको, तो यहाँ पे है माइनस का थ्री वाई इक्वेशन वन के अंदर, यहाँ पे है सिर्फ y। तो क्या करते हैं, इक्वेशन नंबर वन को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई करा दें तो यहाँ पे प्लस का थ्री वाई होगा, यहाँ पे माइनस का थ्री वाई होगा। दोनों ही इक्वेशन को ऐड कराने के बाद में हमारा काम आसान हो जाएगा। तो कर लेते हैं मल्टीप्लाइंग।
Equation one with three, three से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाता है हमारा three x plus three y is equal to fifteen. और बस फिर ऐड करा लो इस इक्वेशन नंबर थर्ड को इक्वेशन नंबर टू से, सिर्फ ऐड करा लो डायरेक्टली, तो ये हो जाएगा two x minus three y is equal to four. Sign change करने की जरूरत क्यों नहीं है इस बार, क्योंकि y की दोनों टर्म की ऑलरेडी साइन डिफरेंट है तो कट जाएंगे वो ऑल। तो ये हो गया, कट गया। Three x plus two, two y will be five x is equal to nineteen. X की वैल्यू आ गई नाइनटीन अपॉन फाइव। इसको जब अपन इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देते हैं, putting the value of x in equation two, तो हमारी y की वैल्यू आ जाती है सिक्स अपॉन फाइव के बराबर। तो यहाँ से हमें क्या समझ में आता है कि जो भी आपको लगे कटने लायक है x या y में से, उसको पहले एलिमिनेट करा लीजिए। दोनों में से जो भी मेथड अपनाते हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, x को एलिमिनेट कराओ या y को एलिमिनेट कराओ, वैल्यू विल बी सेम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में दे रखा है three x plus four y is equal to ten और इसमें दे रखा है two x minus two y is equal to four. सबसे आसान तरीका इस क्वेश्चन को करने का ये है कि आप इक्वेशन नंबर टू में, इक्वेशन नंबर टू में अगर टू से मल्टीप्लाई करा देते हैं इस पूरी इक्वेशन को, तो हमारा फोर वाई यहाँ पे आ रहा है और माइनस का फोर वाई यहाँ पे आ जाएगा। फिर दोनों ही इक्वेशन को ऐड करने पे हमारा y खत्म हो जाएगा और x की वैल्यू निकल जाएगी। तो डायरेक्टली इक्वेशन नंबर टू को मैंने टू से मल्टीप्लाई करा दिया, ये हो गया four x minus four y is equal to four. इसको इक्वेशन नंबर वन से ऐड करवा देते हैं तो हो जाता है हमारा three x plus four y is equal to ten. Add कराया हमने तो फोर वाई से फोर वाई कैंसिल हो गया, थ्री प्लस फोर हो गया seven x is equal to fourteen. X की वैल्यू यहाँ से नजर आ रही है हमें टू के बराबर। इसको पुट कर दीजिए आप इक्वेशन नंबर वन में, तो ये हो जाएगा six plus four y is equal to ten, जो कि बेसिकली हो जाता है four y is equal to four. Y की वैल्यू आ जाती है यहाँ से वन के बराबर। आप चाहते तो यहाँ पे एक्स से भी एलिमिनेट करा सकते थे। इस वाले इक्वेशन में आप या तो टू कॉमन लेके फिर थ्री से मल्टीप्लाई करा के सब्ट्रैक्ट करवाते तो एक्स की वैल्यू से भी निकल जाता। तो सबसे शॉर्ट तरीका यही है, जिसका ऑलरेडी साइन चेंज हुआ हुआ है, साइन डिफरेंट है, वाई का साइन डिफरेंट है, तो हल्का सा मल्टीप्लाई करा के सब्ट्रैक्शन करना या एडिशन करने से हमारा काम आसान हो जाता है। बढ़ते हैं आगे। सिमिलरली इसमें देखिए क्या है, थ्री एक्स माइनस का फाइव वाई माइनस का फोर। क्या करें, इसको उस तरफ ले लीजिए आप, ये हो जाएगा माइनस का नाइन एक्स प्लस का टू वाई प्लस का seven is equal to zero. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे है थ्री एक्स, यहाँ पे है नाइन एक्स। सबसे आसान काम क्या होगा, इक्वेशन वन को आप थ्री से मल्टीप्लाई करा के इससे ऐड करा दीजिए। तो थ्री से मल्टीप्लाई होने के बाद में हो जाएगा ये नाइन का एक्स प्लस माइनस का फिफ्टीन माइनस का fifteen and minus twelve is equal to zero. सिर्फ ऐड करा दिया तो नाइन एक्स से नाइन एक्स कैंसिल आउट हो गया, एक पॉजिटिव था एक नेगेटिव था, इसलिए ये हो जाता है माइनस थर्टीन वाई के बराबर और ये हो जाता है हमारा माइनस का फाइव के बराबर इज इक्वल टू जीरो। तो y की वैल्यू आ जाती है यहाँ पे प्लस का फाइव माइनस का थर्टीन अपॉन वन। Y की वैल्यू आ जाती है माइनस का फाइव अपॉन थर्टीन। Y की वैल्यू पुट कर दीजिए आप इक्वेशन नंबर वन में या टू में, टू में पुट कर देते हैं तो क्या हो जाता है nine x is equal to minus का ten upon thirteen plus seven. तो उसके बाद हम यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा nine x is equal to minus ten plus thirteen into seven upon thirteen. तो ये हो जाएगा x is equal to solve करने के बाद में eighty one upon nine into thirteen, nine nine जा एटी वन, एक्स की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन थर्टीन। तो यहाँ पे हमारा थर्ड क्वेश्चन समाप्त हो गया। चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन में एलसीएम लेते हैं हम, ये हो जाता है सिक्स के बराबर, three x plus four y is equal to minus one. ये माइनस वन के बाद सिक्स किया तो ये हो जाएगा three x plus four y is equal to minus six. तो ये हो जाता है हमारा इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पे एलसीएम वापस लेते हैं सेकंड इक्वेशन में, तो ये हो जाता है three x minus y upon three is equal to nine. ये हो जाती है हमारी सेकंड इक्वेशन। फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में देखने से हमें पता लगता है कि थ्री एक्स और थ्री एक्स दोनों आ रहे हैं, दोनों को सब्ट्रैक्ट करा, कराने में हमारा काम आसान हो जाएगा। तो इसको हम सब्ट्रैक्ट करा देते हैं फर्स्ट से। तो सब्ट्रैक्ट कराया, साइन चेंज हुआ, साइन चेंज हुआ, कैंसिल आउट हो गया ये वाला part. Four y minus y will be three, three y and minus six and minus nine add हो जाएंगे, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन के बराबर। तो y की वैल्यू क्या आ गई हमारी यहाँ पे माइनस फिफ्टीन अपॉन थ्री, तो ये हो जाता है माइनस का थ्री के बराबर। Y की वैल्यू माइनस थ्री हम पुट करते हैं इधर, तो ये हो जाता है three x plus three is equal to nine and three x is equal to six हो जाता है, x की वैल्यू यहाँ से टू आ जाती है। तो यहाँ पे हमारे चारों टाइप खत्म हो गए elimination के। Thank you so much for joining us. ऐसे ही हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करें।